चातुर्मास्य विधान। कुंती पुत्र अर्जुन बोले, हे मधुसूदन, विष्णु भगवान का शयन व्रत किस प्रकार किया जाता है, सो सब कृपापूर्वक मुझे कहिए। तब श्री कृष्ण बोले, हे अर्जुन, अब मैं तुम्हें भगवान विष्णु के शयन का व्रत विस्तार से कहता हूँ, इसे ध्यानपूर्वक सुनो और स्मरण करो। जब सूर्य नारायण कर्क राशि में स्थित हो तब भगवान विष्णु शयन करते हैं और जब सूर्य नारायण तुला राशि में आते हैं तब भगवान विष्णु उठते हैं। अधिक माह के आने पर भी विधि इस प्रकार रहती है। इस विधि से अन्य देवताओं को शयन न करना चाहिए। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का विधिपूर्वक व्रत करना चाहिए। उस दिन विष्णु भगवान की प्रतिमा बनानी चाहिए और चातुर्मास्य व्रत नियम से करना चाहिए। सबसे प्रथम उस प्रतिमा को स्नान कराना चाहिए, फिर सफ़ेद वस्त्रों को धारण कराकर तकियादार शैया पर शयन कराना चाहिए। उनका धूप, दीप और नैवेद्य से पूजन करना चाहिए। भगवान का पूजन शास्त्र ज्ञात ब्राह्मणों के द्वारा करना चाहिए। तत्पश्चात भगवान विष्णु की इस प्रकार स्तुति करनी चाहिए। हे भगवान, मैंने आपको शयन कराया है, आपके शयन से संपूर्ण विश्व सो जाता है। इस तरह विष्णु भगवान के सामने हाथ जोड़कर प्रार्थना करनी चाहिए। हे भगवान, आप जब चार मास तक शयन करें तब तक मेरे इस चातुर्मास्य व्रत को निर्विघ्न रखें। इस प्रकार विष्णु भगवान की स्तुति करके शुद्ध भाव से मनुष्य को दातुन आदि के नियमों को ग्रहण करना चाहिए। विष्णु भगवान के व्रत को शुरू करने के पांच काल वर्णन किए हैं। देवशयनी एकादशी से लेकर देवोत्थानी एकादशी तक चातुर्मास्य व्रत को करना चाहिए। द्वादशी, पूर्णमासी, अष्टमी या संक्रांति को व्रत प्रारंभ करना चाहिए और कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी को समाप्त कर देना चाहिए। इसके व्रत से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य इस व्रत को प्रतिवर्ष करता है वह सूर्य के समान दैदीप्यमान विमान पर बैठकर विष्णु लोक में जाता है। हे राजन, अब आप इसमें दान का पृथक पृथक फल सुने। जो मनुष्य देव मंदिरों में रंगीन बेल बूटे बनाता है उसे सात जन्म तक ब्राह्मण की योनि मिलती है।
जो मनुष्य Chatrumas के दिनों में विष्णु भगवान को दूध, दही, घी, शहद और मिश्री आदि पंचामृत के द्वारा स्नान कराते हैं, वह वैभवशाली होकर सुख भोगता है। जो मनुष्य श्रद्धापूर्वक भूमि, स्वर, दक्षिणा आदित्य ब्राह्मणों को दान स्वरूप देता है, वह स्वर्ग में जाकर इंद्र के समान सुख भोगता है। जो विष्णु भगवान की स्वर्ण की प्रतिमा बनाकर धूप, दीप, पुष्प, नैवेद्य आदि से पूजा करता है, वह इंद्रलोक में जाकर अक्षय सुख भोगता है। जो मनुष्य Chatrumas के अंदर नित्य भगवान को तुलसी जी अर्पित करता है, वह स्वर्ग के विमान पर बैठकर विष्णु लोक को जाता है। जो मनुष्य विष्णु भगवान की धूप दीप से पूजा करता है, उनको अंत में धन मिलता है। जो मनुष्य इस एकादशी से कार्तिक के महीने तक विष्णु जी की पूजा करते हैं, उनको विष्णु लोक की प्राप्ति होती है। इस Chatrumas व्रत में जो मनुष्य संध्या के समय देवताओं तथा ब्राह्मणों को दीप दान करता है तथा ब्राह्मणों को सोने के पात्र में वस्त्र दान देता है, वह विष्णु लोक को जाता है। जो मनुष्य भक्तिपूर्वक भगवान का चरणामृत लेते हैं, वे संसार के आवागमन के चक्र से छूट जाते हैं। जो विष्णु मंदिर में नित्य प्रति 108 बार गायत्री मंत्र का जाप करते हैं, वे पापों से लिप्त होते हैं। जो मनुष्य पुराण तथा धर्मशास्त्र को सुनते हैं और वेदी पाठी ब्राह्मणों को वस्त्रों का दान करते हैं, वे दानी, धनी, ज्ञानी और यशस्वी होते हैं। जो मनुष्य भगवान या शिव जी का स्मरण करते हैं और अंत में उनकी प्रतिमा दान करते हैं, वह पापों से रहित होकर गुणवान बनते हैं। जो मनुष्य सूर्य नारायण को अर्घ देते हैं और समाप्ति में गोदान करते हैं, वे निरोगिता, दीर्घायु, कीर्ति, धन और बल पाते हैं। Chatrumas में जो मनुष्य गायत्री मंत्र द्वारा तिल से होम करते हैं और चातुर्मास्य समाप्त हो जाने पर तिल का दान करते हैं, उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और निरोगी शरीर मिलता है तथा अच्छी संस्कारशील संतान उत्पन्न होती है। जो मनुष्य चातुर्मास्य व्रत अन्न से होम करते हैं और समाप्त हो जाने पर घी, गड़ा और वस्त्र का दान करते हैं, वे ऐश्वर्यशाली होते हैं। जो मनुष्य तुलसी जी को धारण करते हैं तथा अंत में विष्णु भगवान के निमित्त ब्राह्मणों को दान देते हैं, वह विष्णु लोक को जाते हैं।
जो मनुष्य Chatrumas व्रत में भगवान के शयन के उपरांत उनके मस्तक पर नित्य प्रति दूध चढ़ाते हैं और अंत में स्वर्ण की दुर्वा दान करते हैं तथा दान देते समय इस प्रकार स्तुति करते हैं कि हे दुर्वे, जिस भांति इस पृथ्वी पर शाखाओं सहित फैली हुई हो, उसी प्रकार मुझे भी अजर अमर संतान दो। ऐसा करने वाले मनुष्य के सब पाप छूट जाते हैं और अंत में स्वर्ग को जाता है। जो शिव जी या विष्णु भगवान का गान करते हैं उन्हें रात्रि जागरण का फल मिलता है। जो मनुष्य Chatrumas व्रत करते हैं उनको उत्तम ध्वनि वाला घंटा दान करना चाहिए और इस प्रकार स्तुति करनी चाहिए, हे भगवान, हे जगदीश्वर, आप पापों का नाश करने वाले हैं। मेरे न करने योग्य कार्यों को करने से जो पाप उत्पन्न हुए हैं आप उनको नष्ट कीजिए। चातुर्मास्य व्रत के अंदर जो नित्य प्रति ब्राह्मणों का चरणामृत प्राण करते हैं वे समस्त पापों तथा दुखों से छूट जाते हैं और आयुवान लक्ष्मीवान होते हैं। Chatrumas में प्रजापत्य तथा चंद्रायन व्रत पद्धति का पालन किया जाता है। प्रजापत्य व्रत को बारह दिनों में पूर्ण करते हैं। व्रत आरंभ में पहले तीन दिन बारह ग्रास भोजन प्रतिदिन लेते हैं, फिर आगामी तीन दिनों तक प्रतिदिन छब्बीस ग्रास भोजन लेते हैं। इसके आगे के तीन दिनों तक अट्ठाईस ग्रास भोजन लिया जाता है और इसके बाद बाकी बचे तीन दिन निराहार रहने की परंपरा है। इस व्रत के करने से मनोकामना पूर्ण होती है। व्रत करने वाला साधक प्रजापत्य व्रत करते हुए Chatrumas के हेतु उपयुक्त सभी धार्मिक कृत्यों जैसे पूजन, जप, तप, दान, शास्त्रों का पठन पाठन तथा कीर्तनाद करता रहता है। हे अर्जुन, इसी प्रकार चंद्रायन व्रत भी किया जाता है। अब इस व्रत की विधि सुनो। यह व्रत पूरे माह किया जाता है। पापों की निवृत्ति के लिए किया जाने वाला यह व्रत बढ़ता घटता रहता है। इसमें अमावस्या को एक ग्रास, प्रतिदिन को दो ग्रास, तृतीय दिन को तीन ग्रास भोजन लेते हुए पूर्णिमा तक पूर्व चौदह ग्रास और पूर्णिमा को पंद्रह ग्रास भोजन लेना चाहिए। फिर पूर्णिमा के बाद चौदह, तेरह, बारह, ग्यारह ग्रास क्रम से भोजन लेते हुए भोजन की मात्रा प्रतिदिन घटानी चाहिए। हे अर्जुन, भगवान श्री कृष्ण ने कहा, जो प्रजापत्य और चंद्रायन व्रत करते हैं उन्हें इस लोक में धन, संपत्ति, शारीरिक निरोगिता तथा ईश्वर की कृपा प्राप्त होती है।
इसमें कांसे का पात्र का और वस्त्र दान की शास्त्रीय व्यवस्था है। चातुर्मास के समापन दक्षिणा से सुपात्र ब्राह्मणों को संतुष्ट करने का विधान है। चातुर्मास व्रत के समाप्ति हो जाने के बाद ही गोदान करना चाहिए। यदि गोदान ना कर सके तो वस्त्र का दान अवश्य करना चाहिए। जो ब्राह्मणों को नित्य प्रति नमस्कार करते हैं उनका जीवन सफल हो जाता है और वे समस्त पापों से छूट जाते हैं। चातुर्मास्य व्रत की समाप्ति में जो ब्राह्मणों को भोजन कराता है उसकी आयु तथा धन में वृद्धि होती है। जो अलंकार सहित बछड़े वाली कपिला गाय वेदपाठी ब्राह्मणों को दान करते हैं वे चक्रवर्ती आयुवान पुत्रवान राजा होते हैं और स्वर्गलोक में प्रलय के अंत तक इंद्र के समान राज्य करते हैं। जो मनुष्य सूर्य भगवान तथा गणेश जी को नित्य नमस्कार करते हैं उनकी आयु तथा लक्ष्मी बढ़ती है और यदि गणेश जी प्रसन्न हो जाए तो वे मनवांछित फल देते हैं। गणेश जी और सूर्य की प्रतिमा ब्राह्मण को देने से सब कार्यों की सिद्धि होती है। जो मनुष्य दोनों ऋतुओं में महादेव जी को प्रसन्नता के लिए तिल और वस्त्र के साथ तांबे का पात्र दान करता है उनके यहाँ स्वस्थ सुंदर शिवभक्त संतान होती है। चातुर्मास व्रत की समाप्ति पर चांदी या तांबा का पात्र गुड़ और तिल के साथ दान करना चाहिए। जो मनुष्य विष्णु भगवान के शयन करने के उपरांत यथाशक्ति वस्त्र और तिल के साथ स्वर्ण दान करते हैं उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और वे इस लोक में भोग तथा परलोक में मोक्ष प्राप्त करते हैं। चातुर्मास्य व्रत के समाप्त होने पर जो शय्यादान करते हैं उनको अक्षय सुख मिलता है और वे कुबेर के समान धनवान होते हैं। वर्षा ऋतु में जो गोपी चंदन देते हैं उन पर भगवान प्रसन्न होते हैं। चातुर्मास में एक बार भोजन करने वाला, भूखे को अन्न देने वाला, भूमि पर शयन करने वाला अभिष्ट को प्राप्त करता है। इंद्रिय निग्रह कर चातुर्मास्य व्रत का अनंत फल प्राप्त किया जाता है। श्रावण में शाक, भादों में दही, अश्विन में दूध और कार्तिक में दाल का त्याग करने वाले निरोगी रहते हैं। चातुर्मास्य व्रत का पालन करने पर उद्यापन किया जाए। जब भगवान को शय्या त्यागने का अनुरोध करे तब विशेष पूजन करना चाहिए। इस अवसर पर निराभिमानी विद्वान ब्राह्मण को अपनी क्षमता के अनुसार दान दक्षिणा देकर संतुष्ट करना चाहिए। हे पांडुनंदन, देवशयनी एकादशी और चातुर्मास का महात्म्य पुण्य फलदायी है। इससे मानसिक रोगों की शांति और भगवान विष्णु के प्रति निष्ठा बनी रहती है। वृम विष्णवे नमः।